नमस्कार, स्वागत है आपका News Launcher पर। मैं हूं नीलू व्यास। आज अरविंद Kejriwal ने प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi को ऐसा लगता है कि एक नई चुनौती दे दी है। दिल्ली की विधानसभा के पटल के अंदर से आज उन्होंने कहा है कि अगर एक Kejriwal को गिरफ्तार किया जाएगा तो भारत मां की कोख से एक लाख Kejriwal पैदा होंगे। ये बात तो उन्होंने चुनौती एक तरीके से जो उनकी गिरफ्तारी की बात हो रही है उसको लेकर कही। लेकिन जो दूसरी बड़ी बात जो कि एक ज्यादा बड़ी हेडलाइन है वो ये है कि आज विश्वास मत जब उन्होंने पेश किया तो पेश करके उन्होंने खूब खरी खोटी सुनाया बीजेपी को, कहा कि देखिए ED और सीबीआई लगा दी गई है, इनवैलिड है एक तरीके से, इलीगल तरीके से ED ने उनको समन करने की कोशिश की है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि हमारे एमएलएज को खरीदने की कोशिश की गई, बताया कि लगभग 21 एमएलएज थे जिनको बीजेपी ने खरीदने की कोशिश की, 25-25 करोड़ रुपए उनको ऑफर किए गए। उसके बाद सुनिए कि उन्होंने क्या कहा। उन्होंने ये कहा Kejriwal ने कि बीजेपी भले ही 2024 का चुनाव जीत जाए, लेकिन Kejriwal भारत को 2029 में बीजेपी मुक्त बनाएगा। अब ये केवल एक जुमला मात्र है या वाकई में Kejriwal इसको लेकर बहुत ज्यादा गंभीर है कि बीजेपी मुक्त भारत अगर कोई पार्टी बनाएगी 2029 में तो वो है अरविंद Kejriwal, क्योंकि वो बार-बार इस बात को अपने भाषण में कह रहे थे कि अगर बीजेपी के लिए सबसे बड़ी चुनौती अगर कोई दल है तो वो है aam aadmiparty. लेकिन aamaadmiparty के ऊपर आपने देखा है कि अक्सर ये भी आरोप लगते रहते हैं कि वो तो बीजेपी की भी टीम है, वो बीजेपी की मदद करती है, और ऐसे एक नहीं कई राज्य हैं जहां पर वो बीजेपी की मदद करती हुई नजर आई है। आपको याद होगा पिछले साल जो गुजरात का चुनाव हुआ था, गुजरात में क्या हुआ, कांग्रेस बिल्कुल वहां पर खत्म हो गई और बीजेपी को एडवांटेज मिला उसका, और उसका नतीजा था कि ठीक है उनका वोट शेयर जरूर बढ़ा होगा, लेकिन वो अंत में उन्होंने बीजेपी की ही मदद की। तो कई लोग ये भी कहते हैं कि बीजेपी की वो मदद करते हुए नजर आते हैं, लेकिन दूसरी तरफ सदन के अंदर वो इस बात को भी कहते हैं कि हम तो बीजेपी मुक्त भारत बना देंगे। Kejriwal को कितना सीरियसली लिया जाए और जिस तरीके की चुनौती और एक तरीके से ललकारा है आज उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi को, तो ये केवल एक जुमला मात्र है या इसमें कितनी गंभीरता है? और अगर aam aadmiparty इस बात का दावा कर रही है कि वो बीजेपी मुक्त भारत बनाएगी 2029 तक, तो क्या aam aadmiparty के पास वो वेयरविदॉल है जिससे कि वो बीजेपी मुक्त भारत बना सकेगा 2029 तक? इस समय हमारे साथ अनिल सिन्हा जी हैं जो कि वरिष्ठ पत्रकार हैं और पॉलिटिकल कमेंटेटर हैं। अनिल जी, आपका बहुत-बहुत स्वागत है। आज अरविंद Kejriwal ने जो पहली बात कही वो ये थी कि 2029 तक वो बीजेपी मुक्त भारत बनाएंगे, और क्योंकि aam aadmiparty ही केवल ऐसा कर सकती है और सबसे बड़ी चुनौती अगर बीजेपी को किसी दल से है तो वो है अरविंद Kejriwal यानी कि aamaadmiparty. आपका क्या कहना है सर इस पर?
देखिए, अरविंद Kejriwal के बारे में मैं बीच में मैं थोड़ा सा रिवाइज करना चाहता था। जब इंडिया गठबंधन में वो आ गए थे और कह रहे थे लगातार कि मैं इंडिया गठबंधन में मतलब उसको मजबूत करने की बात करने लगे थे और लग रहा था कि शायद उन्होंने बदला है, जिस तरह से उन पर आक्रमण हुआ, मनीष सिसोदिया जेल गए, संजय सिंह जेल गए, तो उन्होंने चेंज किया। लेकिन अब ये बात मैं पहले ही की भी अपनी बात दोहराऊंगा कि वो बीजेपी की, की बी टीम हो या नहीं, लेकिन आरएसएस की बी टीम जरूर है और आरएसएस की ही लाइन को उनको आगे बढ़ाना है। पहली बात तो ये है। इसमें हो सकता है कि जिस तरह से आज आरएसएस की भी कई धाराएं रही हैं, अटल बिहारी वाजपेयी की धारा, आडवाणी की धारा, अभी Modi की धारा, तो ये जो है अंतर जो, और आप लगातार उसमें दो धाराएं देखेंगे तो हर एक हर एक विचारधारा में कई धाराएं होती हैं, तो वो एक आरएसएस की विचारधारा की ही एक अंतर्धारा, मतलब आरएसएस धारा की एक अंतर्धारा है, उसी की एक धारा है, ये मानकर चलिए। हिंदू हिंदुत्ववादी हैं, वो, वो वही प्रतीकों का इस्तेमाल करते हैं। देखिए, अभी पिछले दिनों अगर अगर इसको समझना हो ठीक से तो दो तीन चीज पर ध्यान देना चाहिए कि वो क्या बीजेपी के खिलाफ लड़ रहे हैं, तो मैं कहूंगा कि वो लड़ नहीं रहे हैं। 2024 में उसका रास्ता साफ कर रहे हैं, बीजेपी जीत कर आ जाए, और वे लगभग लगभग उनका समझौता हो गया है। मुझको लगता है ये डील उनके बीच में, ये जो फर्जी जो लड़ाई लड़ाई है, ये आपने देखा होगा कि ममता बनर्जी ने भी लड़ी थी बीजेपी के खिलाफ, और इस इसका नतीजा क्या हुआ कि कांग्रेस और लेफ्ट खत्म हो गई और बीजेपी को उसमें नंबर दो बन गई, और नंबर दो नहीं वही राइवल पार्टी बन गई। अगर सत्ता जाएगी अगर आ, के इनकी क्या कहते हैं ममता बनर्जी की, तो उसको टेक ओवर करेगी अब बीजेपी। तो वही स्थिति उन्होंने बीजेपी को लाया। और साथ में आप लोकसभा के प्रदर्शन में भी देख सकते हैं 2019 में कि कितना कितनी सीटें बंगाल में जो एक सीट जितना जीत के लिए संभव नहीं था उसको उतनी सीटें मिल गई। इसी तरह से आप Kejriwal का देखिए, उन्होंने गोवा पिछले समय में आपने देखा कि गोवा का इलेक्शन हराने में, उत्तराखंड का इलेक्शन हराने में और यहाँ का इलेक्शन हराने में, क्या नाम है आपको, गुजरात का इलेक्शन, ये तीन इलेक्शन तो साफ उन्होंने जो बीजेपी हारी हुई इलेक्शंस को हारे हुए इलेक्शंस को उन्होंने जितवाया उसको और लाया।
लेकिन अनिल जी मुझे ये बताइए, आप आप एग्जाम्पल्स देकर आपने कहा कि ये वो कुछ ऐसे राज्य हैं जहां पर सीधा सीधा वो बीजेपी की बी टीम के रूप में aam aadmi party अपने आप को प्रस्तुत कर रही है, लेकिन फिर इस तरीके की बातें कहना कि हम बीजेपी मुक्त भारत बना देंगे, बीजेपी के सारे एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं वो मेरे पीछे लड़ी हुई पड़ी हुई हैं और उन्होंने बीजेपी ने एमएलए की खरीद फरोख्त की है, इसमें कितनी सच्चाई है? ये सारी जो बातें हैं, और अगर वो बीजेपी की बी टीम है तो इन सब बातों में क्या तथ्य आपको नजर आता है?
नहीं देखिए, ये तो आप आप इस तरह का जो फर्जी फर्जी लड़ा लड़ाके जिसको आप कहेंगे, वो लड़ाके आपको देश भर में मिल जाएँगे। जो आपको कहेंगे कि कांग्रेस तो बहुत बुरी है और उसके बाद जो है बीजेपी भी बुरी है और हम अच्छे हैं, लेकिन कांग्रेस बुरी है। और कांग्रेस बुरी है और बीजेपी से कोई नहीं लड़ सकता, हम लड़ सकते। ये केसीआर ने भी कहा था और आपने खबरें पढ़ी होंगी कि केसीआर और बीजेपी में अलायंस होने वाला है। ये में मतलब वो लोग काफ़ी नज़दीक आ गए हैं और अलायंस करें या ना करें, एक अंडरस्टैंडिंग तो रहेगी ही कि बीजेपी जो है कांग्रेस को हराए और वो जो है उनका साथ देंगे केसीआर। तो या ऐसा ही जेडीएस के साथ आपने देखा, ये आपने नीतीश कुमार को देख ही रहे हैं कि वो तो एक समय में आरएसएस मुक्त भारत करने की बात कर रहे थे।
नहीं, लेकिन मैं ये समझना चाह रही हूँ कि अरविंद Kejriwal की जो ये राजनीति है, ये किस ब्रांड की राजनीति है? ठीक है, कांग्रेस की एक राजनीति मुझे दिख रही है, बीआरएस एक तरीके की राजनीति कर रहा है, लेकिन दो तरीके की बात करना कि हम बीजेपी को कटाक्ष भी कर रहे हैं, हम बीजेपी को कटघरे में भी ले रहे हैं और साथ में हम पीछे से पर्दे के हम बीजेपी के साथ भी हैं, ये कौन से ब्रांड की राजनीति है और ये क्या मूर्ख बना, बनाने वाली बात नहीं है जनता को?
ये देखिए अवसरवादी ब्रांड इसको आप कह सकते हैं, लेकिन दूसरा एक और ब्रांड ये है कि जो हिंदुत्व का जो एक जो चेहरा है वो कई चेहरों से वो चुनाव मतलब सामने आती है। अच्छा आ, मतलब आरएसएस आता है सामने तो वो वही उसी का चेहरा है। आप मैं इसको इस तरह से ट्रेस करता हूँ कि आप देख लीजिए कि शाहीन शाहीन बाग का आंदोलन हो या दिल्ली के दंगे हो या तबलीग को जिस तरह से ये किया, डेमोनाइज किया, उसको जो इस बदनाम किया, इस सुपर स्प्रेडर बनाया, कोविड स्प्रेडर के रूप में किया, जो कि अदालतों ने बताया, और उनको कितना, उनको जिल्लत कितनी झेलनी पड़ी वो आपने देखा, उसके उनको लोग पुलिस पकड़ के ले गई और क्या तमाशा नहीं किया। और इसके पीछे सिर्फ़ Kejriwal ये, ये क्या कहते हैं, Kejriwal और aam aadmi party जिम्मेदार है इसके लिए। और मैंने ये भी आपको उदाहरण दिलाना चाहूँगा कि ये शख्स जो है दिल्ली में दंगे होते रहे और ये शख्स चुपचाप बैठा रहा। शाहीन बाग में वहां औरतें, हिंदुस्तान के इतिहास में जब इतिहास लिखा जाएगा तो मैं मानता हूं कि शाहीन बाग का आंदोलन जो है उसको याद करेगा, जिसमें औरतों ने कमान संभाला था। साधारण घर की औरतें, middle class, lower middle class की औरतें, झुग्गी झोपड़ी की औरतों ने वो जो है जो जिस तरह से गांधी जी के मूल्यों को स्थापित किया भारतीय ये में भारत, आजाद भारत में, कि एक हिंसा नहीं, अहिंसक आंदोलन, सत्याग्रह, उसका उसमें आप देख लीजिए कि aam aadmi party का क्या रवैया था। और अभी आपको एक दो एक, एक कॉन्क्रीट उदाहरण आपको दूंगा।
नहीं, लेकिन अनिल ये बताइए जी।
अभी देखिए दो साउथ गोवा की सीट में उसने उम्मीदवार उतार दिए और उम्मीदवार उस साउथ गोवा की सीट किसके दो सीटें हैं गोवा में, एक सीट जो है वो जो सीट पर अब उतारा है वो कांग्रेस की सीट है।
हाँ।
उसके खद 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 खडूर का जो है पंजाब में जो सीट है जगजीत जसबीर सिंह गिल का, उस सीट पर अभी रैली करके आया है, वहां aam aadmiparty चुनाव लड़ने वाली है। तो ये आप किसको आप झांसा दे रहे हैं? यही ममता बनर्जी करना चाहती है कि कांग्रेस और लेफ्ट नहीं रहे, तो आप बीजेपी से आप लड़ेंगे, इसका मतलब बीजेपी सेकंड नंबर पर है और कुछ सीटें तुम ले लो, कुछ सीटें हम ले लो और लड़ने का नाटक दिखाओ।
हम्म।
जो वन टू वन किया उन्होंने पिछले चुनाव में, ये लोग बीजेपी को लड़ना चाहते हैं।
तो क्या हम आज साफ शब्दों में ये कह सकते हैं अनिल जी, क्या आज हम ये साफ शब्दों में कह सकते हैं कि भले ही विधानसभा के पटल से इन्होंने बोला हो अरविंद Kejriwal ने कि ये 2029 में बीजेपी मुक्त भारत बनाएंगे, लेकिन ये केवल एक फर्जीवाड़ा है, जुमलेबाजी है और एक अवसरवाद की राजनीति का प्रतीक है?
नहीं नहीं, सिर्फ इतना ही नहीं है, वो ये कह रहा है, देखिए राजनीतिक और भी अरविंद Kejriwal जैसा सदा हुआ चतुर राजनीतिक अगर कुछ बोलते हैं तो उसका क्या अर्थ होता है उसको आपको समझना चाहिए। वो कह रहे हैं कि 2024 भूल जाओ, वो कह रहे हैं कि
हम्म, यानी कि नहीं नहीं, तो यानी कि क्या 2024 में बीजेपी की जो जीत है वो एक्सेप्ट कर ली उन्होंने कि बीजेपी तो जीत ही नहीं है?
हाँ, उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया और लोगों को कह रहे हैं वो कि 2024 तो छोड़ो यार, अब ये राहुल गांधी के बस का नहीं है, ये जो है कांग्रेस के बस का नहीं है, ये तुमको जो है अब वो हम हम 2029 में हम अपन सोचेंगे, फिलहाल उसको सत्ता में आने दो।
हम्म।
वही अपील है, ये अपील है कांग्रेस विधानसभा के फ्लोर से कि 2024 Modi को दे दीजिए।
हम्म। हम्म।
ये खुले हम बोल रहे हैं शख्स, ये कोई कोई भी लड़ने लड़ने की बात है, है?
आपकी लाइन मुझे बड़ी अच्छी लगी।
लड़ने वाला आदमी कोई कहेगा कि 2024 छोड़ दीजिए, 2029 में लड़ेंगे?
आपको अब मुझे ये बताइए कि ट्रंप के लिए Modi जी ने कहा था कि अब की बार ट्रंप सरकार, अब क्या Kejriwal ने विधानसभा के पटल के ऊपर से Modi जी के लिए अपील कर दी है?
एकदम एकदम सही उदाहरण आपने दिया। और यही हुआ कि ट्रंप सरकार इस बार कहा इसने, Modi जी ने वहां वहां पे हाउडी Modi में, हाउडी Modi था ना वो, उसमें उन्होंने कहा और उसके बाद ट्रंप हार गया।
Modi Modi है।
ये Kejriwal बोल रहे हैं, तो मैं ऐसा कहूं, मैं ऐसा मानता हूं कि आप समझ लीजिए कि 2024 का इलेक्शन बीजेपी हारेगी और राहुल गांधी जीतेंगे। कांग्रेस सात में सात सीटें ला सकती है दिल्ली में। अब इस वो वो शख्स हथियार डाल दिया, कांग्रेस को इसका पूरा प्रचार करना चाहिए। वो ये कहा कि Kejriwal उधर मिल गया है। देखिए एक चीज है मैं मानूंगा और इसका इसके लिए मैं मानता हूं कि इसको आपको उनका अभिनंदन करना चाहिए राहुल गांधी का, जो धैर्य उस शख्स में है कि कमलनाथ ने पूरा मध्य प्रदेश हरा दिया कांग्रेस को, अभी वो बीजेपी में जाने की बात हो रही है। इसी तरह से Nitish ने इंडिया गठबंधन की सारी ये खत्म कर दी, लेकिन वो शख्स आराम से वो निकल रहा है। मुझको याद आता है कि मैं आपको मतलब बहुत ही अनकन्वेंशनल उदाहरण दे रहा हूं। माओ से तुंग जो है, चाहे एक मतलब दसवीं वर्षगांठ जो होती है कांग्रेस सोशलिस्ट, ये कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना की, उसकी सिक्सटीज की बात है, सिक्सटी सिक्स I think की बात है। उसमें वो जो है आ, उसका संबोधन करने के लिए विशाल जनसभा, मतलब आप माओ सेतुंग को आप सोच लीजिए कि दुनिया का सबसे बड़ा मतलब बड़ी आबादी वाला देश और कम्युनिस्ट पार्टी का सबसे बड़ा नेता भाषण देने खड़ा हुआ, तो लाखों लोग, मतलब जिधर आदमी दिख रहा था उधर आदमी ही थे सिर्फ। उसमें उस आंद्रे मालरो फ्रांस का के लेखक थे, आप जानती होंगी नोबेल प्राइज विनर, तो आंद्रे मालरो ने उनसे पूछा कि आपको कैसा लग रहा है, तो उन्होंने कहा कि मैं एक रिश्ते हुए छाते, मतलब जो जिस छाते में लाखों छेद है उसके अंदर बारिश में भीगता हुआ चला जा रहा हूं, मेरी यात्रा अकेली है। जो आदमी मतलब जिसने बदल दिया पूरी दुनिया के इतिहास को और जिसने कम चाइना के इतिहास को बदल दिया, वो आदमी पैदल अकेला अपने को बारिश में भीगता हुआ, जो उस समय प्रीमियर था वहां का सबसे बड़ा आ, मतलब वो अधिकार मतलब तानाशाही कहिए एक तरह से, वो आदमी को भी लग रहा था कि मैं अकेला मैं अपने मिशन में चला जा रहा हूँ। वैसा ही मुझको मतलब वैसे ही बिंब, ऐसे ही जयप्रकाश नारायण कहते थे और क्या लिखा है। तो ये जो और ऐसे ही गांधी जी का दिखेगा, तो मैं ये तस्वीर देखता हूँ राहुल गांधी में।
लेकिन आज इस बात को कहकर आपने आपने एग्जाम्पल अच्छा दिया, लेकिन अरविंद Kejriwal की बात पर वापस आऊंगी कि अगर आज ऑन रिकॉर्ड पटल के ऊपर, विधानसभा के पटल पर अगर उन्होंने ये कह दिया है कि भाई 2000 अपील एक तरीके से की है कि भाई Modi तो जीत ही रहे 2024 में, 2029 में हम बनाएंगे बीजेपी मुक्त भारत, तो आज क्या Kejriwal ने इस बात को कहकर दिल्ली की जनता की नजरों में अपनी विश्वसनीयता खो दी है? भारत की जनता की नजरों में क्या अपनी विश्वसनीयता को खो दिया है?
ये तुरंत इसको कांग्रेस वालों को या लोगों को, जो भी बीजेपी विरोधी लोग हैं, उनको इस बात को बताना चाहिए दिल्ली की जनता को कि ये आदमी गद्दार निकला, ये आदमी आया था कि हम एक शासन देंगे और ये करेंगे और बीजेपी से भी लड़ेंगे और कांग्रेस से भी मुक्त करेंगे और आपको एक नई नए तरह के लोकतंत्र का दर्शन कराएंगे। एक तो ये शख्स इतना एक आप समझ लीजिए कि वो Modi, छोटा Modi नहीं बड़े Modi हैं वो, ये भी आपको मैं आपको कहना चाहूंगा। अभी एमसीडी, अभी मैं देख रहा था ट्विटर आपका जब आया तो मैं देख रहा था कभी कर क्या रहे हैं ये, तो कर रहे हैं तो आपने देखा होगा कि एमसीडी में कुछ सैलरी बकाया था और उसका चेक बांटा, तो ये दोनों, ये जो है एमसीडी का बताइए कि एमसीडी का, का, का ले, क्या लेना देना है इस शख्स का, लेकिन ये चेक बांट रहा है। इसी तरह पंजाब का भी मुख्यमंत्री यही नजर आता है, भगवंत मान तो एक उनका मतलब समझिए कि सिपा सालार नजर आता है। ये शख्स सबसे अलोकतांत्रिक आदमी है और तानाशाह नंबर एक है। और ये Modi जी से भी वहां तो कम से कम आरएसएस और बीजेपी की भी चल, बीजेपी ने आरएसएस का कम से कम चलता है, यहाँ तो इसके पीछे ना आरएसएस है ना कोई है, या अकेले जो मैंने कहा वो नेपाली में बोलते हैं राजा का जब शासन था मुखेन कानून छा, मतलब कि मुंह से जो बोला वही कानून है, न कोई संविधान है और न कोई विचारधारा है।
हम्म।
अकेले जो अरविंद Kejriwal बोलते हैं वही कानून है और वही विचारधारा है। ये बताइए कि कौन की कि किस कि, किसके कहने से उन्होंने कहा?
नहीं, लेकिन अनिल जी अनिल जी, मुझे ये बताइए कि जो ये बातें वो अरविंद Kejriwal ये कह रहे हैं ना कि उनके जो एमएलएज़ हैं, उनकी खरीद-फरोख्त करने की बीजेपी कोशिश कर रही है। ये भी कहा कि 25-25 करोड़ रुपए दे दे के किया है, लेकिन उसका सबूत उन्होंने अभी तक पेश नहीं किया है। बीजेपी के भी लोग ये बोल रहे हैं, ये तो खाली-पीली यहाँ पे फालतू में इल्ज़ाम लगा रहे हैं, लेकिन आ, कोई सबूत अभी तक पेश नहीं कर पाए। लेकिन
ये तीसरी चौथी बार है, एक बार समझ लीजिए, ये तीसरी चौथी बार ये आरोप लगाया है उन्होंने, लेकिन विधानसभा में लगाया है, ताकि विधानसभा के मामले को आप कोर्ट में नहीं ले जा सकते।
हाँ। कोर्ट में नहीं लेके जा सकते।
विधानसभा में तो कही गई बात है, उसको आप अदालत में नहीं घसीट सकते, वो कभी बाहर में नहीं बोलते हैं। ये आरोप
नहीं, तो इसका मतलब तो ये हुआ इसका मतलब तो ये हुआ कि फिर बीजेपी कभी भी Kejriwal को गिरफ्तार तो नहीं करेगी फिर, अगर ऐसा है कि वो बीजेपी की टीम बी टीम बन के काम कर रहे हैं तो।
मुझको देखिए, मैंने आपको बहुत पहले कहा था और आप आपको भी कहा था और कई चैनलों पर मैं बोल चुका हूं कि अरविंद Kejriwal को बीजेपी गिरफ्तार नहीं करेगी या गिरफ्तार करेगी तो इस तरह से जब प्रचार हो जाए और काम सांप मतलब भी मर जाए और लाठी भी न टूटे, इस तरह से उसको करेगी। जो दो कांटे थे इनको aam aadmiparty के भीतर, दो कांटे बड़े नेता थे, मनीष सिसोदिया जो कि बहुत डेडिकेशन के साथ काम कर रहे थे, वो इनके लिए उनको इन्होंने रास्ते से हटाया। और दूसरा जो है संजय सिंह, जो कि Modi के खिलाफ लगातार संसद में एक उन्होंने पहचान बनाई थी और आक्रमणकारी थे। मुझको मेरा अंदाजा ये है कि इसमें दोनों की एक मिली भगत है, उन दोनों को निपटा दिया ये मैं मैं भी इतने साल से राजनीतिक पत्रकार ही रहा हूँ, दूसरा कोई काम किया नहीं है मैंने, तो मैं भी जानता हूँ कि किस तरह से लोग काम करते हैं। इसने ये जो दो कांटे थे दिल्ली में, वो दोनों कांटे निकाल दिए। अब बताइए कि aam aadmiparty में कोई एक भी नेता है? भगवंत मान ने हाथ जोड़ लिया, वो भी इधर उधर कर रहा था, तो उसके बाद ये राघव चड्ढा बराबर वहां जाना चाह जाते थे, लेकिन अब वो कोई नहीं जाता है। भगवंत मान ने हाथ जोड़ लिया कि आप हमको मत करो कुछ दिक्कत, हम अपना तैयार है। तो अब अभी वहां जो है उनको छूट दे रखी है। अब वो सब कुछ बिना हर चीज यही आपको देखिए ना, पंजाब सरकार किस तरह चल रही है, अरविंद Kejriwal चला रहे हैं उसको।
नहीं, लेकिन अनिल ये चीज़ नहीं, आपने अभी भगवंत मान की बात की, भगवंत मान का भी बड़ा ढुलमुल रवैया है। अभी आप देखिए किसानों के मामले में उन्होंने खाली एक आपत्तिजनक आपत्ति भरा एक चिट्ठी लिख दी गृह मंत्रालय को। ऐसे तो हर चीज में प्रोटेस्ट करने के लिए आम आदमी बैठ जाती है, लेकिन वहां पर इंटरनेट सस्पेंड हो गया, इंटरनेट को बंद कर दिया गया, तो उसको लेकर केवल उन्होंने एक आपत्ति भरा चिट्ठी लिख दिया। लेकिन मैं किसानों वाले मुद्दों को कंफ्यूज नहीं करूंगी, लेकिन क्या आज अरविंद Kejriwal ने अपना असली रंग दिखा दिया इस बात को कहते हुए, अगर वो एक तरीके से अपील कर रहे हैं विधानसभा के पटल से कि भाई Modi ji तो आ ही रहे हैं 2024 में, अब हम बीजेपी मुक्त भारत बनाएंगे दो हज़ार में। तो क्या यही है अरविंद Kejriwal का असली रूप, और अब विपक्षी दलों को क्या अपनी दूरी अरविंद Kejriwal से बना लेनी चाहिए?
एक देखिए, ये दोनों ये मैसेज बहुत लोडेड स्टेटमेंट है, जिसमें कई अर्थ निकलते हैं। एक तो यह अर्थ निकला कि उन्होंने ये मैसेज Modi जी को दे दिया कि 2024 में मैं आपके लिए ही काम करूंगा, आपका आ, आपकी के लिए आप जो कहेंगे वो करूंगा, ये मैसेज दे दिया। 2029 में अपन देखेंगे फाइट कर पाएंगे तो करेंगे, तब तक तो Modi जी नहीं रहने वाले हैं, तो क्लियर है कि उनकी उम्र इतनी हो जाएगी कि वो जो है आ, इस स्थिति में होंगे नहीं, तो उनके लोग भले रहे। तो उन्होंने ये बोल दिया कि इस बार तो Modi जी आप जाओ, संसद संभालो, मैं आपके रास्ते में नहीं आने वाला हूं। दूसरा, उन्होंने इंडिया गठबंधन और जो विपक्ष है उसको भी बता दिया कि अपन यार 2024 के लिए मैं मुझको तंग मत करो, मैं आपके खिलाफ लड़ूंगा और आपको हराऊंगा।
हम्म।
और वो उसके एक्टिविटीज भी आप देख लीजिए, अभी 350 इलेक्ट्रिक बसें हैं, उपराज्यपाल से एकदम झगड़ा था, बातचीत नहीं, और अभी देखिए कितना बढ़िया गुडी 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 चल रहा है।
हम्म। एग्जैक्टली।
इलेक्ट्रिक बसें जो है अभी उनके सहयोग से उन्होंने उसको लॉन्च किया है दिल्ली में। तो क्या चाह रही है बीजेपी, जो कि एक पैसा देने के लिए तैयार नहीं थी, कोई काम उनका नहीं होने दे रही थी, वो क्या कर दे रही है, उनको दे रही है क्या कि तुम यहाँ पर एक इसके रूप में रहो। पंजाब और दिल्ली में अब बीजेपी का मतलब आ, का ये मतलब पालकी उसकी ये ढोएगा, ढोएंगे अरविंद Kejriwal, ये पक्का हो गया। और उसमें पंजाब में तो बीजेपी है नहीं, तो वो चाहेगी कि बीजेपी, aam aadmi party ही बीजेपी को हराए, इसको कांग्रेस को हराए, तो उसके कंधे पर होंगे। अब इसके लिए जो भी उनको सहूलतें देनी है और जो भी अब देखिए क्या क्या आपको आ, हम आप ठीक से अगर आंकड़े वगैरह देखेंगे तो उनके जो पैसे वैसे जो सेंट्रल गवर्नमेंट से बकाया या रिलीज होने हैं वो ममता बनर्जी को भी मिलेंगे और इसको भी मिल जाएंगे, क्योंकि इन लोगों को इलेक्शन में जाना है। तो ये सारी चीजें आपको मिलेगी। अभी 2024 का इलेक्शन के लड़ने की जिम्मेदारी अंततः लेफ्ट पार्टीज, कांग्रेस और आरजेडी जैसे दलों पर है, जो कि किसी भी तरह से कोई और उद्धव ठाकरे, शिवसेना, ये जो या उधर स्टालिन है, मतलब डीएमके है, यही पार्टियां अब लड़ेंगी।
बिल्कुल।
जो बीजेपी के खिलाफ लड़ रही हैं वही लड़ेंगी, ये सब पार्टियां नहीं लड़ेंगी। अब बैटल लाइंस जिसको आप कहते हैं कि युद्ध की रेखा जो है वो खींची जा चुकी है, वो तो पक्का हो गया
बिल्कुल खिंच गई। चलिए, देखना होगा कि अब अरविंद Kejriwal अब आगे क्या करते हैं। आज तो विधानसभा के पटल से उन्होंने कह दिया कि अरे बीजेपी तो अगर चुनाव जीतती है 2024 में तो फिर हम 2029 में बीजेपी मुक्त भारत बनाएंगे। और आपका कहना बिल्कुल सही था कि एक तरीके से उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi के लिए अपील कर दी विधानसभा के पटल से, बिल्कुल उसी तरह जैसे कि ट्रंप के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने कहा था कि ट्रंप सरकार।
है एकदम।
मैं ये एग्जाम्पल फिर से देके इसलिए बता रही हूं ताकि अरविंद Kejriwal का असली चेहरा सबके सामने दिख सके कि आखिर उनकी राजनीति की जो ब्रांड है वो क्या ब्रांड है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया Anil Sinha ji, thank you so much for joining और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा, फीडबैक दीजिएगा और बने रहिएगा मेरे साथ News Launcher पर। Thank you.